प्यारे दर्शकों, यूनिक समाचार में आपका स्वागत है। बड़ी खबरों को सबसे पहले जानने के लिए यूनिक समाचार चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाना न भूलें।
Audio Jungle.
अब तक की सबसे बड़ी खबर, जैश ए मोहम्मद सरगना आतंकी मसूद अजहर ने दिया बड़ा बयान। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में हुए आतंकी हमले के ठीक एक हफ्ते बाद जैश ए मोहम्मद ने एक नया ऑडियो जारी किया है। ताज़ा ऑडियो में मसूद अजहर ने पुलवामा हमले में किसी तरह का हाथ होने से इनकार कर दिया है। यहाँ तक कि उसने दावा किया है कि वह कभी आतंकी आदिल अहमद डार से नहीं मिला था। इस ऑडियो में उसने पाकिस्तानी सरकार और मीडिया को डरपोक भी बताया। उसने सबसे पहले हमले के बाद जैश ने इसकी जिम्मेदारी ली थी, लेकिन वह अब मुकरता दिख रहा है। गुरुवार को जारी किए गए इस ऑडियो में मसूद अजहर ने कहा कि पुलवामा हमले से हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को 2019 के लोकसभा चुनाव में घाटा होगा। उसने यह भी कहा कि वह पाकिस्तान को किसी तरह की जंग में नहीं धकेलना चाहता है। ऑडियो में ये भी कहा गया है कि चीन हमेशा पाकिस्तान का ही समर्थन करता रहा है, इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। उसने कहा कि नरेंद्र मोदी कश्मीर में पूरी तरह फेल हो गए हैं। पुलवामा आतंकी हमले के बाद दुनिया भर में घिरी पाकिस्तान की सरकार को मसूद अजहर ने डरपोक करार दिया। उसने कहा कि यहाँ की मीडिया और सरकार दोनों ही डरी हुई हैं। अपने इस ऑडियो में मसूद अजहर ने आदिल अहमद डार का भी नाम लिया। आपको बताते चलें कि आदिल ने ही पुलवामा में आतंकवादी आत्मघाती हमला किया था और अपनी गाड़ी लेकर सीआरपीएफ के काफिले में जा घुसा था। उसने अपने ऑडियो में बोला है, जितनी गाली देनी है दे दो मुझे, लेकिन आदिल अहमद के खिलाफ कुछ ना कहना। कश्मीर में आज़ादी की लड़ाई अपने पैरों पर खड़ी हो चुकी है, वहाँ किसी विदेशी ताकत की ज़रूरत नहीं है। धन्यवाद।